दिल्ली नगर निगम MCD चुनाव में आम आदवी पार्टी ने धमाकेदार जीत धर्ज की है और BJP को बेदखल कर दिया है MCD पर BJP का पिछले 15 सालों से कबजा था चुनाव में एक बार फिर से कॉंग्रस की शर्मनाक हार हुई है MCD में आपने 134 सीटे जीती तो BJP के खाते में 104 सीटे आई जबकि कॉंग्रस को 9 और अन्य को 3 सीटे मिली है अब ऐसे में दिल्ली के मुख्यमंदर अर्वन केज रिवाल ने जीत के बाल BJP पर जम कर निशाना साथ है उन्होंने कहा कि एहंकार करने से बड़ी से बड़ी सत्ता गिर चुकी है अर्वन के जीवाल ने कहा कि हमने दिल्ली सरकार में भष्टाचार खत्म किया वैसे ही MCD में लूट पाट और लैंटर से वसूली बंद करेंगे उन्होंने आगे कहा कि कई बड़े नेता कहते थे कि स्कूल अस्पताल से वोट नहीं मिलते दिल्ली की जनता ने देश को संदेश दिया है कि स्कूल और अस्पताल से भी वोट मिलते है तो दिल्ली MCD चुनाव को लेकर तमाम जो exit पोस थे वो सही साबित हो चुके है आम आदमी पार्टी ने MCD फतर कर लिया है पिछले 15 सालों से बीजेपी का MCD पर कबसा था अब सत्ता से बेदखल बीजेपी को करते हुए आम आदमी पार्टी जो है वो MCD के सत्ता में काबिज हो चुकी है सबसे पहले दिल्ली के लोगों को बहुत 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 बधाई देना चाहता हूँ मैं इतनी बड़ी जीत के लिए इतनी शांदार जीत के लिए इतने बड़े बदलाव के लिए इतने बड़े परिवर्तन के लिए मैं दिल्ली के लोगों को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ सभी पार्टियों से कि बस राजनीती आज तक की थी आज तक जितनी राजनीती करनी थी कर ली अब अपने को सब को मिलके काम करना है सब को मिलके दिल्ली ठीक करनी है इसमें मैं बीजेपी का भी सहयोग चाहता हूँ इसमें मैं कॉंग्रेस का भी सहयोग चाता हूँ, मैं सब का सहयोग चाता हूँ सब के सहयोग से हम दिल्ली को ठीक करेंगे, केंदर सरकार का सहयोग भी चाहिए हम आज इस मंच के जरिये से मैं केंदर सरकार से भी और खास कर प्रधानमंत्री से भी प्रधानमंत्री जी से भी दिल्ली को ठीक करने के लिए आशिरवाद चाहता हूँ कि उनका भी प्रधानमंत्री जी का भी और केंदर सरकार का भी आशिरवाद हमें चाहिए अपने को भष्टाचार भी दूर करना है अभी तक जो सारा सिस्टम चल रहा था लूट पार्ट का, लेंटर पे पैसे लेने का, यह सब खतम करना है अपने को, जैसे दिली सरकार साफ सुथरी करी हमने, दिली सरकार के अंदर अब भष्चाचार नहीं होता, ऐसे अब नगर निगम को भी साफ करना है, सारे हमारी तरफ देख रहे हैं, बहुत बड़ी जिम्म मेसेज दिया है सारे देश को एक मेसेज दिया है क्या मेसेज है मेरे बस बहुत लोग आते हैं बड़े-बड़े नेता कई-कई सालों के नेता पुरानी पार्टियों वाले सब कहते हैं कि एजिवाल जी आप जो करते हो इससे वोट नहीं मिलते एक चीज और कहना चाहता हूं एहंकार मत करना बड़ी-बड़े सक्ता गिर गए हैं एहंकार से